हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राजन वर्मा और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel A B C classes. जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं हमेशा जेन्युइन और ऑथेंटिक जानकारी देता हूं, तो UP triple S C UP triple S C की तरफ से पीईटी के बारे में एक बहुत ही बड़ी खबर आई है, नोटिस आया हुआ है, ठीक है। उसी नोटिस के बारे में हम बात करेंगे और ये नोटिस आप सभी के लिए एक राहत वाली नोटिस है, राहत वाली नोटिस है, ठीक है। चलिए देखते हैं नोटिस क्या है, इसके बारे में पूरी जानकारी लेते हैं। उसके पहले चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मंडे से मंडे से आपका UP triple S C P E T का पीईटी का आठ बजे से मैथ की क्लास एंड नौ बजे से रीजनिंग की क्लास स्टार्ट हो रही है, ठीक है। कंप्लीट सिलेबस होगा, आपको बस क्लास अटेंड करना है और बेफिक्र होकर पढ़ाई करना है, ठीक है। चलिए देखते हैं नोटिस क्या है। तो आयोग के विज्ञापन संख्या एक परीक्षा 2021 प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 25/5 से प्रारंभ की गई है। प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत 21/6/2021 अपराह्न तीन बजे तक कुल छब्बीस लाख पंचानवे हज़ार पाँच सौ उनतालीस छब्बीस लाख अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन पंजीकरण किया गया है, ठीक है। पंजीकृत उक्त अभ्यर्थियों के सापेक्ष केवल सत्रह लाख छाछठ हज़ार आठ सौ छप्पन, ठीक है, अभ्यर्थियों द्वारा अपना आवेदन अंतिम रूप से सबमिट किया गया है। इस प्रकार पंजीकृत अभ्यर्थियों व अंतिम रूप से आवेदन सबमिट कर चुके अभ्यर्थियों की संख्या में काफ़ी अंतर है। इस संबंध में एनआईसी द्वारा अपनी ईमेल दिनांक इक्कीस छः इक्कीस द्वारा इक्कीस छः दो हज़ार इक्कीस द्वारा सूचित किया गया है कि यह अंतर विभिन्न बैंकों से आवेदन शुल्क के अंतर अंतरण में लगने वाले समय के कारण है। देखिए, कहना ये चाहते हैं कि छब्बीस लाख पंचानवे हज़ार, ठीक है, इतने बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया है। क्या किया है? रजिस्ट्रेशन, लेकिन उनकी फ़ीस नहीं जमा है। फ़ीस कितने लोगों की जमा है? सत्रह लाख छाछठ हज़ार। तो ये बहुत बड़ा अंतर है दोनों के बीच में, ठीक है। तो बच्चों को फीस जमा करने के लिए आगे देखते हैं क्या कहते हैं। आयोग द्वारा इस प्रकरण पर समग्र रूप से विचार करते हुए व अभ्यर्थियों के हित को ध्यान में रखते हुए निर्णय लिया गया है कि पंजीकरण की अंतिम तिथि में कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। कहने का मतलब क्या है, 21 जून तक जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कर लिया है, ठीक है, केवल रजिस्ट्रेशन कर लिया है, उनका तो ठीक है, आगे उनका काम नहीं हुआ था, ठीक है, लेकिन उन्होंने केवल रजिस्ट्रेशन कर लिया है, उनके लिए आगे मौका मिल गया है। परंतु यदि अभ्यर्थी द्वारा उक्त अंतिम तिथि के पूर्व अर्थात दिनांक 21/6 की मध्यरात्रि तक अपना पंजीकरण करा लिया जाता है, लेकिन बैंक स्तर पर लगाए लगने वाले समय के कारण आवेदन शुल्क जमा कराकर अपना आवेदन अंतिम रूप से सबमिट नहीं किया जा सका है, तो उसके द्वारा आवेदन शुल्क 25/6 तक जमा कराकर दिनांक 25/6 की मध्यरात्रि तक अपना आवेदन अंतिम रूप से सबमिट किया जा सकता है। आवेदन पत्र में संशोधन की अंतिम तिथि दिनांक 28/6 की ही रहेगी, ठीक है, तो संशोधन 28/6 तक कर सकते हैं। पुनः स्पष्ट किया जाता है, यदि किसी अभ्यर्थी द्वारा दिनांक 21/6/2021 की मध्यरात्रि तक अपना पंजीकरण नहीं कराया गया है तो उसके द्वारा पीईटी हेतु आवेदन नहीं किया जाएगा। यहाँ पर साफ-साफ बता दिया गया है कि जिन्होंने 21/6/2021 तक अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, अब उनको कोई भी चांस नहीं मिलने वाला है। अब वो सीधे एक साल बाद ही अब कोई पेपर दे पाएंगे UPSSSC द्वारा जो भी आयोजित होगा। अब यहाँ पर एक आपको खुशखबरी बता देता हूँ। खुशखबरी क्या है बच्चों, देखिए अगर अपने यहाँ यूपी में, ठीक है, अपने यहाँ यूपी में जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी निकलती है ना, तो 10 से 15 लाख, मतलब अगर 3000 वैकेंसी निकलती है, ठीक है, तो 10 से 15 लाख बच्चे केवल और केवल एक ही फॉर्म में भर देते हैं। अगर वीडियो की भर्ती आती है 3000, ठीक है, 3000, तो 10 से 15 लाख बच्चे केवल और केवल वीडियो में भर देते हैं। अब आपका फ़ायदा क्या हुआ? फ़ायदा ये हुआ है कि अभी तक केवल सत्रह लाख सत्रह लाख बच्चों ने फाइनली, फाइनली अपना, फाइनली अपना, अ, फॉर्म सबमिट किया है, ठीक है। तो 17 लाख बच्चों में जब पीईटी होगा, ठीक है, पीटी होगा, ठीक है ना, तो पीटी का मैंने एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताया है, ठीक है। जनरल का जाएगा 55 नंबर एंड ओबीसी का जाएगा 52 से 55 नंबर एंड एससी का जाएगा 48 से 50 नंबर एंड एसटी का जाएगा करीब 40-42 नंबर एंड गर्ल्स का जाएगा करीब 43 से 45 नंबर, ठीक है। ये कट ऑफ बहुत कम है और इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, क्योंकि मैं जो भी एक्सपेक्टेड बताता हूँ पता नहीं कैसे सही हो जाता है मेरे भाई, सही होता है, ठीक है। तो अब मान लेते हैं सत्रह लाख हैं, सत्रह लाख में एक लाख और जोड़ दीजिए, अट्ठारह लाख बच्चों ने अंतिम रूप से अपना आवेदन कर लिया, ठीक है, अंतिम रूप से अपना आवेदन कर लिया है। तो अब अट्ठारह लाख में जब पीईटी में लोग बैठेंगे ना, पीटी में, तो मेरे भाई पीटी में बहुत लोग छट जाएंगे और मुझे लगता है कि दस से बारह लाख बच्चे ही आपका बचेंगे, दस से बारह लाख बच्चे बचेंगे, ठीक है। तो ये दस से बारह लाख बच्चे आगे कौन-कौन से फॉर्म में एलिजिबल होंगे? VDO, JR. ASSISTANT, चकबंदी लेखपाल, राजस्व लेखपाल, स्टेनो, लोअर पीसीएस, ठीक है, और भी ईटीसी, और भी बहुत भर्तियां निकलेंगी, जैसे आ, आपका सचिवालय में कंप्यूटर ऑपरेटर, ठीक है, गन्ना पर्यवेक्षक और आबकारी सिपाही, ये सारी भर्तियां आपकी निकलने वाली है। और इन सारी भर्तियों में भाई साहब बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए जिन्होंने पीईटी के लिए अप्लाई कर दिया है, ठीक है। सबका कट ऑफ अब कम जाएगा और सबको सिलेक्शन मिलेगा, सबको सिलेक्शन मिलेगा, ठीक है। तो तैयारी करने के लिए चैनल से जुड़ जाइए, लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। S D Yadav, S D Yadav की मैथ की बुक कंप्लीट चल रही है मेरे चैनल पर, ठीक है। और, और आपका पीईटी का, पीईटी का मैथ, मैथ मेरे द्वारा पढ़ाया जाएगा, राजन के द्वारा, राजन सर के द्वारा। एंड आपका रीजनिंग जो है बहुत अच्छे से कवर किया जाएगा आशुतोष, आशुतोष सर के द्वारा, ठीक है। ये दो सब्जेक्ट आप मेरे यहाँ से पढ़िए, हंड्रेड परसेंट गारंटी आपको सभी क्वेश्चन हमारे पढ़ाए हुए क्वेश्चन से मिलेंगे, ठीक है। इसी के साथ चलता हूँ। जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक एंड सब्सक्राइब, बने रहिए मेरे चैनल पर। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखें, हैव अ गुड टाइम।